असलाम लेकम, इस वीडियो में हम सीखेंगे किस तरह से हम CSS icons का add कर सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं CSS icons, यहां पर यह CSS icons हैं, कौन-कौन से cloud वाले icons हैं, यहां पर core वाले icons आप देख सकते हैं, इसी तरह से like वाले icons आप देख सकते हैं अब HTML web page में किस तरह से CSS icons को add करेंगे हम icon library का use करते हुए CSS icons का use कर सकते हैं वो किस तरह से हम font awesome icons का use कर सकते हैं हम bootstrap icons का use कर सकते हैं इसी तरह से हम google icons का use कर सकते हैं यह video ज्यादा length ही नहीं हो इसलिए इस video में सिरफ और सिरफ मैं कोशिश करूँगा कि Google icons को cover किया जाए कि आप किस तहां से अपने web page में Google icons का use कर सकते हैं यहां पर आप Google icons कुछ देख सकते हैं आप इनको practically आपको श्काता हूं कि आपने किस तहां से Google icons को web page में add करना है इसे practically सीखते हैं सो यहां पर कोई भी आप text editor open कर सकते हैं मेरे पास notepad plus plus text editor यहां पर मजूद है तो इसको मैं open कर लेता हूं कि फाइल पर आएंगे new पर क्लिक करेंगे new file create होगी यहां पर HTML का basic code मैं ने लिखा हो है तो इसे मैंने select किया यहां से copy करेंगे यहां पर आगर paste कर देंगे यहां पर क्लिक करने से save करेंगे मैं इस folder में सेव करना चाहता हूं फाइल का नाम कुछ भी लिख सकते हैं मैं यहां पर लिख देता हूं Google आइकन एंड़ डाट HTML लाजमी आपने लिखने और सेव कर लेने अगर आप css यहां HTML वाली playlist शुरू से अगर आप आप देख रहे हैं मतलब कि आपने HTML वाली playlist देखी है यहां आप css की जो शुरू से वीडियो देख रहे हैं तो आपको यह basic code आई होप आपको clear होगा अगर नहीं के लिए फिर भी मैं इस वीडियो में इसको basic code को explain कर देता हूं इस लाइन का मतलब यह है कि हम HTML की किस वरियन पर काम कर रहे हैं क्योंकि HTML के different variants है like HTML 3, 4, 5 and so on तो यहां पर HTML5 में क्योंकि हम काम कर रहे हैं तो यहां पर HTML5 के लिए हम यह code का use करते हैं different variants होते हैं for example HTML 3.02 I think something कुछ इस तरह से है HTML 4.01 या 2 something like this इस तरह से HTML के variants हैं इस तरह आप HTML5 में काम कर रहे हैं तो यह line इसलिए हम लिखते हैं कि तांकि इस चीज़ को बताया जा सके कि यह HTML5 का web page है यह HTML का top level tag है कोई भी HTML का का काम करना इसी tag के अंदर रहते हुए हमने काम करने यह head tag है जो के head section के लिए use होता है जिसको आम दोर बर हम title tag meta tag title tag style tag बगारा देने के लिए use करते हैं a script tag वे देश सकते हैं इसके लावा यह body tag है अब इसको मैंने save कर लिया हुआ है यहां पर इस folder में save किया है new folder 4 में new folder 4 को मैंने open किया इस folder में save कि भी वह file Google icon इसको मैंने open किया यहां पर आप देख सकते है Google icons पर तो ये हमारा Title हो गया, यहां पर यह Body वाले काम होगा ठीक है, तो अब मैंने यहांपर Title में कुछ नहीं डिया हुआ, तो यहां पर Title में मैं लिक देता हूँ, आइकन छलें आइकन लिक देता हूँ आइकन ठीक है, इसको मैंने Save किया, यहांपर आकर refresh करते हैं, यहां पर आप टाइटल में देख सकते हैं आइकन नजरार है यह तो हो गया Google Chrome में अब मैं इसको open with भी कर सकता हूं Firefox इस वैब पेज को यह फारफाउक्स में आप देख सकते हैं टाइटल में आइकन नजरार है यह जो वाइट कलर के अडिया नजरा हुआ है यह बाडी वाला section होता है आप देखेंजी बाडी में लेट से मैं यहां पर एक पर्राग्राफ टेक एक यूज करता हूं परग्राफ अड करनी के लिए पराग्राफ में कुछ भी लिखनें लेट से मैं यहां पर लिख दिया CSS Language यहां पर मैं अपने YouTube चैनल का नाम लिख देता हूं ओके इसको मैंने सेव किया यहां पर यहां पर आकर रिफ्रेश करते हैं यहां पर आप देख सकते हैं इसके spaces में हत्म कर देता हूं एलम के जो यूटूब चैनल नाम है और इसको मैंने सेव किया यहां पर रिफ्रेश करते हैं आप देख सकते हैं यहां पर फॉंट इहां पर आकोले लेकिन आपने गूगल पर रहते हुए कोशिच करें के सर्च करें जी को यहां पर सर्च कर लेता हूं Google font ठीक है Google fonts भी लिख सकते है Google font मैंने लिख दिया एंटर करेंगे यहां पर आप ने यह website open करनी है website को गोट से देख लें website का नाम है fonts.google.com इस website को मैं open कर लेता हूं अब आपने कहां पर क्लिक करना है यहां पर icons पर क्लिक करना है इसको यहां से मैं close कर देता हूं ओके नीचे आते हैं जी यहां पर आप different icons देख सकते हैं मसला search, home icon, menu icon, close icon, settings, done and so on कितने ज्यादा icons आप देख सकते हैं यहां पर ठीक है इन icons का अब आपने use कैसे करना है देखें जी मैं फर्ज करें इस icon का यूज करना चाहता हूं चलें इस icon का मैं यूज करना चाहता हूं फेवरेट का तो मैं फेवरेट पर क्लिक करूंगा यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर क्लिक कर लें तांग यहां पर स्क्रोल कर सकें kaikki वैरियेबल आइगं फांट आप इसका यूज ना करें I suggest I suggest कि आप यूज करें static icon font का यहां पर आप code देख सकते हैं इसको select कर लें और इसे कर लें जी copy आप जहां पर आप web page का काम कर रहें यहां पर आजए हैड़ टैग में आएं और यहां पर आकर इसे paste कर दें ठीक हो गया अब इसे कर लें save अब मैंने code क्योंकि लगाना यह favorite वाला तो यहां से थोड़ा सा नीचे आएंगे inserting the icon यहां पर copy करेंगे अब यह icon के लिए मैंने code copy कर लिए यहां पर click करेंगे तो copy हो जाएगा यहां दूसरा तरी करिए है कि आप इसको select करेंगे पहले जिस तरह किया था तो इसको यहां पर right click करके copy कर लें यहां से click करने से भी copy हो जाएगा अब यहां पर आएँ अब मैं add करना चाहता हूँ icon यहां पर तो यहां पर आकर कर देंगे पेस्ट यहां पर क्लिक करें backspace का button दबाएं यहां पर क्लिक करें backspace का button दबाएं अब इस line की वज़ा से favorite icon add हो जाएगा अब इसको मैं करता हूँ save और यहां पर आकर मैं करता हूँ refresh यहां पर देखें जी फेवरेट icon नजर आ रहा है ठीक हो गया आप Firefox में क्योंकि यह web page open किया हुआ था यह वाला ठीक है Google icon.html वाला इसको मैं करता हूँ refresh यहां पर आपको icon I hope नजर आएगा यह देखें जी icon आप देख सकते हैं इसी तरह से फर्ज करें कि मैं यहां पर यह वाला icon भी करना चाहता हूँ home वाला इस पर क्लिक करूंगा अब यह code जो था यह वाला यह code add कर दिया हुआ अब बार बार नहीं करना अब यह जो home icon वाला जो code इंसर्टिंग दा आइकन यह code को बस copy करना है इसको मैं करता हूँ select यहां से करता हूँ copy यहां यहां दूसरा तरीका यह आए कि आप céu आजी आप आपना के यहां फीजाओन चाहता हूँ यहां पर मैं paste देता हूँ यहां पर आकर कोड की वज़ा से हम वाला इकन शोगा यहां पर हुट नहीं आ रहा वजह क्या इसको सेव कर लें ईदर देखें ची होम का इकन के में आप यहां पर हुआट हुआ यहाँ पर भी शोर है ठीक हो गैंना आई होप को समझ आगी होगी चले जी मैं यह वाला इकन नहीं चाहता भी तो इसको मैं यहां से तादेता ओ और सेव करते हैं यहां पर आकर मैं करता हूँ refresh तो इसको मैं बांदिगार देता हूँ इसकी तुरत कोई नहीं गूगल क्रोम पर हम कर लेते हैं अब मैं इस पर css supply करना चाहता हूँ internal inline css inline css के लिए style का attribute यूट यूज करेंगे और यहां पर inline css मैं add कर सकता हूँ यहां पर मैं कर देता हूँ मसला इसका मैं size बढ़ा करना चाहता हूँ तो यहां पर लिख देता हूँ font size css property font size यहां पर मैं कर देता हूँ 40 pixels इसको मैंने save गया यहां पर आकर refresh करते हैं तो यह देखें आइकन बढ़ा नज़र आ रहा है अब अगर फर्ज करें इसको मैं 88 कर दूँ इसको मैं save करता हूँ 88 pixels refresh करते हैं तो यह आइकन बढ़ा नज़र आ रहा है अब इसका मैं color change करना चाहता हूँ का आइकन का तो यहां पर मैं color वाली css property भी add कर दूँगा यहां पर इसको मैं कर देता हूँ red save करते हैं refresh करते हैं यहां पर आकर इसको मैं blue कर दूं भी एल यू ई यू इडू के यहां पर आकर save करेंगी ठीक है चाहिए कृट की होती है यह ग्रीन में आप नज़र आ रहा है आई होब आपको समझ आगी होगी आप कलर भी चेंज कर सकते हैं इस ताहँ से आइकन का ओके यहां पर देखें मैंने एक वेब पेज बनाया था अगर आपको यादो तो HTML वाली अगर आपने वीडियो से देखी है तो यूट्यूब चैनल पर HTML वाली प्लेलिस्ट मुझूद है वहां पर जाकर आप ニगा थेयुक् से hear कर सकते हैं है यहां पर मैं हेसटीमल वाला वह पिज ओपन गिया मैंने यहां पर इसको मैं ओपन विदध करता नोड़ पेड प्लस प्लस और यहां पर मैं क्या करूंगा सबसे पहले क्यूंकि इसका उपन वीड करके विदिखा दितंग ओम ओपन वीद फाइरफाक्स ओके यहां पर उपर मैं चाहता हूं कि क्या नजर आए नजर आए जी लॉग इन इसके लिए क्या करना पड़ेगा यहां पर लिखना पड़ेगा जी लॉग कि मैं एच वन में आड़ कर देता हूं है डिंग वन में लाग इन सेव किया इसे रिफ्रेश करते हैं यहां पर आके यहां पर लाग इन नजर आ रहा है अब इसको मैं लाग इन को सेंटर में करना जाता हूं तो इसके लिए प्लाई कर सकते हैं आप तो चले मैं मैं css apply कर देता हूँ style attribute का use करेंगे inline css के लिए यहां पर मैं लेकर देता हूँ text line और इसको कर देता हूँ center कि से मैंने save किया refresh करते हैं तो यह center में आगे अब I login से पहले मैं चाहता हूँ icon तो उसके क्या करना पड़ेगा login वाला icon add करना पड़ेगा icon वाला login वाला icon किस तांगा दिखाए देता है यहां पर देखें जी अब आपको इतने inserting the icon इसको मैंने किया copy लेकिन याद रखें इस webpage में मैंने head tag में यह वाला code नहीं लिखा हुआ यह वाला static icon वाला इसको पहले add करना है इसको मैंने copy कर लिया यहां पर आते हैं यहां पर आकर paste कर देते हैं इसको मैंने किया यहां से save अब icon add कर सकते हैं चलें जी icon के लिए मैंने किया यह code copy और यहां पर आकर मैंने कर दिया code को paste इसको मैंने किया यहां से save और यहां पर आकर करते हैं refresh तो यहां पर आप icon देख सकते हैं ठीक हो गया जी अब मैं चाहता हूं जी आप वापस आते हैं चलें से बंद करते हैं यहां पर यहां पर लिखा हूँ है यूट्यूब चानल है क्योंकि यहां पर आइकन को मैं हटा देता हूं इसको icon को भी लगा रहे हैं तो कोई इस्वी नहीं यह इतना ठीक है वैसे मैं हटाना चाहता हूं इसे तो चलें इसे हटाते हैं इसको मैं करता हूं से यहां पर कहां पर सेव है यह से यहां पर इसको मैं open करता हूं open with firefox अब मैं चाहता हूं यह इल्म की जिस्तजू से पहले यहां पर यूट्यूब वाला आइकन नजर आए अमीद है कि Google icons में YouTube वाला आइकन भी होगा तो वो इसको तलाश कर लेते हैं यहां पर मैं लिखता हूं YouTube यहां पर देखें जी YouTube वाला YouTube सर्च डफार और YouTube एक्टिविटी वाला आइकन है चलें YouTube से मिलता यूट्यूब वाला आइकन हमें मिली गया कोई ना कोई तो यूट्य वाला यह आइकन लगा देते हैं तो आपको जोन सा इकन चाहिए आप सर्च कर दें फिर उसके रिलेटीड आप आइकन एड़ कर दें चलें जी यहां पर मैं नीचे आता हूं यहां पर इस आइकन के कोड को मैंने किया कापी अब यह स्टैटी कोड आइकन फांट है ठ्यूक होगा यूट्यूब एक्टिविटी काला आइकन आब आ अजह क diffuse और यहां से आकर करते हैं यहां पर आप देख सकते हैं यूट्यूब एक्टीविटी के वाला आइकन नजरा रहा है अब इसको में जुम करके बताता हूं यह को यहां से आप अपनी मर्जी का आइकन नजरा आ कोई भी कर सकते हैं जो आपको आइकन चाहिए आप उस तरह के यूज़ कर रहे हैं यू टूब के रिले टिटर दो यह आइकन अभी आ रहे हैं आई होप आपको समझ आ गी हो कि कि तरह से हम ने इनका यूज करना आइकन का गूगल आइकन का घृन कि यहां से आप मजीध देख सकते हैं कितने ज्यादा इकन्स हैं हैं आप को जोन सा इकन चाहिए उस तक से उसको Use कर लें इसान मैने आपको बताए मैंने यह आइकन चाहिए तो यहां पर क्लिक करें इस नीचे यह यह District आइकन फांट वाला यह वाला जो कोड है यह वाला कोड कहां होना चाहिए हैड टैग में लाजबी होना चाहिए जिसना यहां पर है एक मरतवे बस लिखने फिर उसके बाद जो सा कोड कर आपने आइकन एड करना है उसका यह वाला कोड कापी करते जाएं और यहां से और वहा आई हो आपको समझ आगी होगी कि हम किस तरह से गूगल आइकन का यूज़ कर सकते हैं अगर आपका कोई क्वेस्टन हो गूगल आइकन के हवाले से तो आपको कमेंट वाक्स के जरीए पूछ सकते हैं इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और इलम की जुस्तजी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर लें थैंक यू सो मच पर वाचिंग इस वीडियो टेक केर अलाफेज